Hello friends, welcome to my YouTube channel Floriculture with Abhinav. Myself Abhinav Kumar, Research Scholar Floriculture and Landscaping, Acharya Narendra Deva University of Agriculture and Technology, Ayodhya से। Friends, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bougainvillea के बारे में। इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे bougainvillea का इंट्रोडक्शन, history, इंप्रूवमेंट और जो इसकी इंपॉर्टेंट वैरायटीज हैं उसके बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे और साथ में ही हम कुछ MCQs यानी multiple choice questions के बारे में भी discuss करेंगे जो परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो पे लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं। Bougainvillea bougainvillea का बॉटनिकल नेम bougainvillea स्पीसीज है और इसकी फैमिली नाइस्टेजिनेसी है जो कि belonging to the four o'clock family. Bougainvillea chromosome number two N बराबर थर्टी फोर होता है और bougainvillea का ओरिजिन है वो South Africa from Brazil west to Peru and south to southern Argentina है। Bougainvillea की बहुत सारी स्पीसीज है बट जो कॉमनली है वो तीन स्पीसीज इंपॉर्टेंट स्पीसीज जो है वो तीन है। पहली है bougainvillea स्पेक्टाबिल्स, दूसरी है bougainvillea ग्लेब्रा, तीसरी है bougainvillea पेरुवियाना। ठीक है, अब bougainvillea के प्लांट टाइप की बात करें तो bougainvillea तीन प्लांट टाइप का होता है, श्रब भी होता है, ट्री भी होता है और क्लैम्बर भी होता है। तो इसमें वैरायटीज के अकॉर्डिंग कुछ वैरायटीज श्रब्स में आती हैं, कुछ वैरायटीज ट्री होती हैं और कुछ वैरायटीज क्लिम्बर में आती हैं।
Friends, अगर हम बात करें bougainvillea के फोलिएज के बारे में तो bougainvillea के जो लीफ का अरेंजमेंट होता है वो अल्टरनेट होता है। ये देखिए, जैसे एक लीफ यहाँ पे है तो एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, ये अल्टरनेट डिजाइन होता है। और लीफ की जो साइज होता है वो तीन से दो से चार सेंटीमीटर का होता है और लीफ इनकी ओवल अंडाकार शेप में होती है। और जो लीफ जो का जो वो होता है पेटियोलेट, वो अपवर्ड टाइप का होता है। तो ये देखिए, जैसे ये लीफ है ये ऊपर की साइड उठी हुई है, आप देख सकते हैं किनारे से ये लीफ ऊपर के लिए उठ गई है। तो ये सबसे ज्यादा न्यूली लीव्स में पता चलता है। ये देखिए ये न्यूली न्यूली लीव्स है तो इसमें देखिए अपवर्ड है, तो ये इसका होता है। ठीक है, और ये थॉर्नी होता है, इसके इसमें कांटे भी पाए जाते हैं। जितना ज्यादा ओल्ड होगा उतना ज्यादा बड़ा कांटा पाया जाएगा। देखिए जैसे ये वाला है, ये काफी बड़ा है और इसमें जितनी ओल्ड ब्रांचेज होंगी उसमें उतनी ही बड़ी लीव्स आती है। तो इस तरह से आप फ्लावर का आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं कि लीफ का अरेंजमेंट जो होता है वो अल्टरनेटिव होता है, लीफ ओवल साइज की होती है, एवरग्रीन नेचर नेचर का प्लांट होता है ये। ठीक है, और इसका मार्जिन जो होता है अनडायलेटेड, मतलब कि ये जो मार्जिन होता है ये अनडायलेटेड होता है। और इसका जो पेटियोलेट होता है वो अपवर्ड टाइप का होता है। तो आप इस चीज को नोट कर सकते हैं।
अब हम लोग बात करेंगे फ्लावर के बारे में। The flower are actually modified leaf called bracts that are long lasting and bright. जो फ्लावर होता है जिसको हम लोग फ्लावर समझते हैं, पिंक कलर का, पर्पल कलर का, व्हाइट कलर का, बट वो फ्लावर नहीं होता, वो एक्चुअली में मॉडिफाइड लीव्स होती हैं जो अपना रंग बदल लेती हैं और ये देखने में लॉन्ग लास्टिंग और ब्राइट कलर की होती हैं और जिसको हम ब्रैक्ट्स कहते हैं। The colourful bracts outshine the plants true but tiny flower much like a poinsettia. Bracts जो होते हैं वो असली फूल के चारों तरफ होते हैं, जो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है, जस्ट लाइक पॉन्टीसिया। ये पॉन्टीसिया की ही तरह होता है, जैसे पॉन्टीसिया में अपर लिप्स रेड कलर की हो जाती है और प्लांट बहुत अट्रैक्टिव लगता है, बस इसी तरह से इसका फ्लावर भी बहुत अट्रैक्टिव लगता है। They appear periodically throughout most of the year but are especially plentiful in the winter when the splashes of colors are a welcome sight. Bougainvillea के फूल पूरे वर्ष भर समय समय पे दिखाई देते हैं, लेकिन सर्दियों में इनके फूल का कलर और भी अट्रैक्टिव हो जाता है और बहुत ही ज्यादा फ्लावरिंग होती है, जिससे देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। Bougainvillea blooms in red, white, yellow, orange and many more colours. Friends, अब हम लोग बात करेंगे bougainvillea के इंट्रोडक्शन के बारे में। An evergreen shrubbery vine, bougainvillea is popular for its long lasting colourful flower bracts. Bougainvillea अपने लंबे समय तक चलने वाले कलरफुल फ्लावर ब्रैक्ट्स की वजह से बहुत ही ज्यादा लोकप्रिय है। Bougainvillea can be trained to stand alone as a sprawling shrubs or allowed to grow naturally where it will quickly cover fence or climb up into trees. Bougainvillea को बहुत ही ज्यादा फेंस के लिए यूज किया जाता है, इसलिए bougainvillea को एक विशाल झाड़ी के रूप में अकेले लगा के उसको ट्रेंड किया जा सकता है या उसको नेचुरली प्राकृतिक रूप से बढ़ने के लिए छोड़ दिया जाता है, जिससे वो एक फेंस का काम करती है। और क्लाइंबर नेचर का जो bougainvillea की वैरायटीज होती है उनको पेड़ के ऊपर चढ़ाया जाता है, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लगता है जब वो पेड़ के ऊपर चढ़ के फ्लावरिंग में आती हैं। तो planted on top of a wall, it will cascade over the side in great bouquets of colour. With careful pruning, bougainvillea can also be used as a spiral और in container at pool sites. Bougainvillea को घर की दीवार के ऊपर भी लगाया जाता है, जो देखने में बहुत सुंदर लगती है। ऐसा लगता है कि कलर के फूलों की बरसात या झरना बह रहा है। bougainvillea को एक स्पाइलर के रूप में या पूल के किनारे पॉट्स में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करेंगे history of improvement of bougainvillea की। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इससे एक क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जा सकता है। तो पहला पॉइंट है, bougainvillea is growing widely throughout the country. Bougainvillea को पूरे देश में व्यापक रूप से या अधिकता के रूप में उगाया जाता है। Second point is in all more than 150 cultivar has been developed in bougainvillea. Of these, a large number of cultivar have been developed at NBRI Lucknow, IARI Delhi and IIHR Bangalore. Bougainvillea के डेढ़ सौ से भी ज्यादा कल्टीवार्स को डेवलप किया गया, जिसमें से सबसे लार्ज नंबर ऑफ कल्टीवार्स का NBRI लखनऊ है, फिर सेकंड में IARI न्यू दिल्ली है, फिर थर्ड में IIHR बैंगलोर से सबसे ज्यादा वैरायटीज को डेवलपमेंट किया गया। Third point is the division of floriculture and landscaping IARI has been designed as the International Registration Authority for Bougainvillea cultivars and the first checklist described more than 300 cultivars of bougainvillea was published during 1981. Floriculture and landscaping IARI के डिवीजन को bougainvillea कल्टीवर्स के लिए अंतर्राष्ट्रीय पंजीकरण प्राधिकरण के रूप में नामित किया गया और 1981 के दौरान 300 से अधिक कल्टीवार वाली फर्स्ट चेकलिस्ट को पब्लिश किया गया था। तो Friends, यहाँ पे आपके दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये बनेगा कि फर्स्ट चेकलिस्ट कब पब्लिश की गई थी, तो यहाँ पे आपको आंसर देना है कि फर्स्ट चेकलिस्ट bougainvillea की 1981 यानी कि 1981 में पब्लिश की गई थी। और सेकंड क्वेश्चन ये बनेगा कि फर्स्ट चेकलिस्ट में कितनी कल्टीवर्स थे, तो उसमें 300 कल्टीवर्स bougainvillea के थे, 300 कल्टीवर्स की चेकलिस्ट पब्लिश की गई थी। Next point is the bougainvillea improvement work in India started with the introduction of a few varieties by the agri horticulture society at Calcutta and Madras. Scarlet Queen, named by Sir Percy Laxter in 1920, is probably the first bougainvillea raised in India. Friends, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये ASRB-NET 2015 द्वारा पूछा गया क्वेश्चन है कि first bougainvillea improvement work started by which society, तो इसमें है आपका answer agri horticulture society Calcutta and Madras द्वारा इंप्रूवमेंट वर्क सबसे पहले स्टार्ट किया गया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अगर IARI से कहीं से भी पेपर बनेगा तो ये क्वेश्चन आने के चांसेस ज्यादा हैं। और सेकंड क्वेश्चन ये बनता है कि first bougainvillea raised in India, मतलब कि पहला bougainvillea का राइज्ड कब हुआ था, तो हुआ था 1920 में सर पेर्सी लैक्स्टर के द्वारा। Friends, अब हम लोग बात करेंगे bougainvillea research in India. India में bougainvillea का कहाँ कहाँ रिसर्च किया जाता है, तो फर्स्ट नंबर पे हमारा है C S I R N B R I, second number पे हमारा है I C A R I A R I, third number पे हमारा IIHR है, फोर्थ नंबर पे ब्रैक है और फिफ्थ नंबर पे सी पी डब्ल्यू डी है, सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट है। सिक्स नंबर पे हमारा the bougainvillea society of India है, जिसको बी एस आई कहते हैं हम लोग, और सेवेंथ नंबर पे हमारा state and central agriculture universities है।
Come to the next slide. Role of CSIR NBRI in Bougainvillea. Considering ornamental importance and commercial potentiality of bougainvillea, CSIR NBRI initiated research and development work during 1960s. As a first step, building up the germplasm collection was started in the botanical garden for creating a broad genetic base for taking up research and improvement works. Bougainvillea के ऑर्नामेंटल वैल्यू और व्यापारिक क्षमता को ध्यान में रखते हुए CSIR NBRI ने 1960 के दशक में रिसर्च और डेवलपमेंट का काम शुरू किया था। फ्रेंड्स, यहाँ क्वेश्चन ये बनता है कि NBRI में रिसर्च और डेवलपमेंट का वर्क कब शुरू हुआ था, तो आपको पता होना चाहिए कि ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट का वर्क IARI में 1960 में शुरू हुआ था, तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा कहीं पे। और इसी दौरान रिसर्च एंड इम्प्रूवमेंट वर्क करने के लिए एक व्यापक अनुवांशिक आधार बनाने के लिए वनस्पतिक उद्यान यानी बॉटनिकल गार्डन में जर्म प्लाज्म संग्रह का निर्माण शुरू किया गया था। Next point is in India CSIR NBRI was the first institute to take up research work on bougainvilleas. Bharat में NBRI bougainvillea पे शोध कार्य करने वाला पहला संस्थान था। Next point is collection of varieties was initiated from various sources and conserved as living specimens. Bougainvillea की विभिन्न प्रकार की वैरायटीज को विभिन्न जगहों से लाके यहाँ पे कलेक्शन को संग्रहित किया गया है, जिसपे यहाँ पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट का वर्क किया जा सके। NBRI में bougainvillea पे कई प्रकार का रिसर्च वर्क किया जाता है, जिसमें से पहले नंबर पे हमारा जर्मप्लाज्म कलेक्शन है। इसमें दो टाइप का कलेक्शन किया जाता है, एक पॉटेड कलेक्शन, एक फील्ड कलेक्शन। पॉटेड कलेक्शन मतलब जिन वैरायटीज को गमले में लगाया जाता है और फील्ड कलेक्शन मतलब जिनको डायरेक्ट फील्ड में लगाया जा सकता है। तो पॉटेड कलेक्शन में NBRI के पास 600 पॉट्स हैं जिनमें पॉटेड वैरायटीज है और फील्ड कलेक्शन में 165 वैरायटीज अवेलेबल हैं। तो second number development of new varieties, NBRI का वर्क है उस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके उनकी नई वैरायटीज को डेवलप करना। Multiplication and providing authentic planting material, मतलब कि जो नई वैरायटीज डेवलप हुई है उनका मल्टीप्लिकेशन करके उनको और ज्यादा बढ़ा के और फार्मर्स को रियल प्लांटिंग मटेरियल को प्रोवाइड करना। और लास्ट वर्क इज पॉपुलराइजेशन, मतलब कि जो नई डेवलप वैरायटीज हुई है उनको सार्वजनिक करके उनको लोक प्रचार में लाना या उनको लोकप्रिय बनाना होता है। Come to the next slide. दस bougainvillea society of India. Friends, इसको हम BSI के नाम से भी जानते हैं, the bougainvillea society of India. और इसका जो BSI है इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है। ये नेट 2017 में जब मैंने नेट का एग्जाम दिया था तब ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो फ्रेंड्स, इसको आप नोट कर सकते हैं।
First point is a BSI in one of the oldest society in Delhi with its headquarters located at the Division of Floriculture and Landscaping IARI New Delhi. BSI Delhi में सबसे पुरानी सोसाइटियों में से एक है जिसका मुख्यालय division of floriculture landscaping IARI New Delhi में स्थित है। Next point is this society perform many social function for the benefits of the bougainvillea growers, nurserymen, farmer by spreading the latest agro technology developed by IARI and other research and developed organizations by organizing shows, training programs, interactions, etc. ये सोसाइटी bougainvillea ग्रोअर्स, नर्सरीमैन, किसानों के लाभ के लिए सामाजिक कार्य करती है जो आईआरआई और अन्य रिसर्च एंड डेवलप संस्थानों द्वारा विकसित नवीनतम एग्रो टेक्निक्स का प्रचार करके, शो करके, प्रशिक्षण कार्यक्रम करा के और इंटरेक्शन आदि का आयोजन करके किसानों तक पहुंचाती है। Last point is late Doctor BP Pal, a great visionary and articulated technocrat who also worked for the benefit to the farmers and making environment clean, founded this society in 1962 under Society Act XXI 1860. Late Doctor BP Pal sir ने इस सोसाइटी की स्थापना की थी जिन्होंने हमेशा किसानों के हित में काम किया और पर्यावरण को स्वच्छ बनाने के लिए 1962 में सोसाइटी अधिनियम X X one one eight six zero के तहत इस सोसाइटी की स्थापना की थी। Come to the next slide, Bougainvillea Festival. The society BSI organized Bougainvillea Festival every year March to April when the plants are in full bloom. BSI society यानी कि the Bougainvillea Society of India Bougainvillea Festival को हर साल मार्च और अप्रैल के महीने में जब फूल bougainvillea के अपनी मैच्योर अवस्था या फुल ब्लूम स्टेज पे होते हैं तब इसका ऑर्गेनाइजेशन करती है। A competition show is conducted in various sections and prize are awarded. Bougainvillea festival को विभिन्न वर्गों में विभाजित किया जाता है और पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। The main purpose of the festival is to promote culture of bougainvillea at the national level. Festival का मुख्य उद्देश्य राष्ट्रीय स्तर पर bougainvillea की कल्टीवेशन को बढ़ावा देना है। Come to the next slide. First patented bougainvillea variety. The first Indian variety of ornamental plant that secure a foreign patent is bougainvillea. A variety bougainvillea Dr. H.B. Singh developed at the IIHR Bangalore won appreciation in Australia. Indian origin की ऑर्नामेंटल प्लांट्स की पहली वैरायटी bougainvillea की डॉक्टर एच बी सिंह जिसने विदेशी पेटेंट को हासिल किया। Doctor H B Singh variety.
bougainvillea की IIHR द्वारा डेवलप की गई है, जिसने ऑस्ट्रेलिया में काफी लोकप्रियता हासिल की। It was patented in Australia in the name of Krishna. यह ऑस्ट्रेलिया में कृष्णा के नाम से पेटेंट किया गया था। This variety is exclusively used as a potted plant and gained considerable popularity. इस वैरायटी का इस्तेमाल विशेष रूप से पॉटेड प्लांट्स के रूप में किया जाता है और इसने काफी लोकप्रियता हासिल की है। Come to the next slide, international registration. The institute has been recognized as the international centre for registration authority for bougainvillea ICRA by Royal Horticulture Society UK since 1966। संस्थान को 1966 के बाद से रॉयल हॉर्टिकल्चर सोसाइटी यूके द्वारा bougainvillea के लिए पंजीकरण केंद्र के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र के रूप में मान्यता दी गई। This division is also one of the major repository center and wide range of genotypes of bougainvillea is conserved. An international checklist has been published by this division, which is an official document of varieties developed and registered. It is also a dust test center of bougainvillea recognized by Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Government of India. यह विभाग प्रमुख रिपॉजिटरी केंद्रों में से एक है और bougainvillea के जीनोटाइप्स की वाइड रेंज यहाँ पे संरक्षित है। इस डिवीजन द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय चेक लिस्ट प्रकाशित की जाती है जो कि विकसित और पंजीकृत वैरायटियों का एक आधिकारिक दस्तावेज होता है। यह कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त bougainvillea का एक डस्ट परीक्षण केंद्र भी है। Climate. Bougainvillea is a tropical and subtropical plant. The bougainvillea need full sun and high temperature for producing flower, and for the reason it should be placed outside in sunny places during the growing season. In autumn, the tree should be taken into a cool room with sufficient light and a temperature not below 15 degree Fahrenheit oblique 10 degree centigrade and best not over 59 degree Fahrenheit oblique 15 degree centigrade, which is unfortunately not easy to achieve in many houses. It need to protect from frost and freeze. Bougainvillea एक ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल प्लांट होता है। फूलों के उत्पादन के लिए bougainvillea को फुल सनलाइट और अधिक तापमान की आवश्यकता होती है और इस कारण इसे बढ़ते मौसम के दौरान बाहर धूप में वाले स्थान पे रखना चाहिए, जिससे फ्लावरिंग अच्छी होती है। विंटर सीजन में प्लांट्स को ऐसे कमरे में रखना चाहिए जहां पर्याप्त मात्रा में सनलाइट आती हो और उसका टेम्परेचर 10 डिग्री से नीचे नहीं होना चाहिए।
इस पौधे को ठंड में कोहरे और जमने से बचाने की आवश्यकता होती है। फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करेंगे इंपॉर्टेंट वैरायटीज ऑफ bougainvillea की। तो पहले नंबर पे हमारा है IARI से। IARI से छह इंपॉर्टेंट वैरायटीज हैं जो क्वेश्चन पेपर्स में पूछी जाती हैं। पहले नंबर पे है विशाखा, दूसरे नंबर पे doctor BP Pal, third number पे स्प्रिंग फेस्टिवल, फोर्थ नंबर पे समर टाइम और फिफ्थ नंबर पर सोन नेट है और सिक्स नंबर पे स्टांजा है। इन सब में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी है वो है डॉक्टर बीबी पाल। इस वैरायटी का आपसे फ्लावर का कलर पूछता है और इस फ्लावर का कलर व्हाइट कलर का होता है। यहाँ पे मैंने सभी वैरायटीज के इमेज दे दिए हैं जिसको आप पॉज करके देख सकते हैं, तो इसको देख लीजिएगा। अब सेकंड नंबर पे जो है वो हमारा IIHR से डेवलप्ड वैरायटीज हैं इंपॉर्टेंट। इसमें भी छह वैरायटी इंपॉर्टेंट्स हैं। पहली है चित्रावटी, सेकंड है डॉक्टर एच बी सिंह, जिसके बारे में अभी मैंने आपको बताया कि फर्स्ट वैरायटीज है कृष्णा के नाम से ऑस्ट्रेलिया में पब्लिश हुई थी, इसको याद रखिएगा। और थर्ड नंबर पे जवाहरलाल नेहरू है, फोर्थ नंबर पे पल्पर वंडर है, फिफ्थ नंबर पे सोले है और सिक्स नंबर पे ऊषा वैरायटी है। अब हम लोग बात करेंगे NBRI से डेवलप वैरायटी की। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं NBRI से जो वैरायटी डेवलप हुई है इनसे बहुत ही ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें से मैंने कुछ वैरायटीज जो मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी यहाँ लिस्ट मेंशन की है। देखिए NBRI से जो वैरायटीज डेवलप होती हैं उनका मेथड और पेरेंट्स भी पूछता है और ईयर भी पूछता है, इसलिए मैंने यहाँ पे फुल कंप्लीट टेबल आपको दी है, जिसमें पहले नंबर पे हमारी वाजिद अली शाह वैरायटी है जो कि हाइब्रिडाइजेशन से डेवलपमेंट किया गया है और इसका पेरेंट है doctor BP Pal into mister Chico और इस वैरायटी का ईयर ऑफ डेवलपमेंट है 1974। इसी तरह इसी तरह से नेक्स्ट वैरायटी है बेगम सिकंदर, इसको भी हाइब्रिडाइजेशन से डेवलप किया गया और इसका पेरेंट्स है doctor BP Pal into Jennifer Fernie और इसका ईयर ऑफ डेवलपमेंट है 1969। ठीक है, इसी तरह से हमारी सुभद्रा वैरायटी है, इसका भी मैंने आपको डिटेल दे दिया है। डॉक्टर बीपी पाल है, श्वेता है, चित्रा है और इस टाइम सबसे ज्यादा जो चल रही है वो है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। इसको बड स्पोर के द्वारा डेवलप किया गया है और इसका पेरेंट जो है वो फैंटेसी है और इसको 2015 में डेवलप किया गया है। यही हमारी सबसे लेटेस्ट वैरायटी है 2015 की। अगर लेटेस्ट वैरायटी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछेगा तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जरूर आएगा। तो इस लिस्ट को आप जरूर कहीं याद से नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि ये लिस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन जरूर जरूर पूछेगा। यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटीज का इमेज दिया है जिसे आप देख के आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं कि कौन सी वैरायटी किस कलर की है और किस कलर का है। देखिए एपीजे अब्दुल कलाम जो है ये वेरीगेटेड लीफ में भी आती है और इसके जो फ्लावर कलर है वो पिंक कलर का है।
Friends, हमने यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट विदेशी bougainvillea के कल्टीवार्स की इमेज दी है जिनका हमारे इंडिया में बहुत ही बड़ा रोल रहा है और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट का वर्क इनके थ्रू किया जा रहा है। तो जिसमें सबसे हमारे पहले नंबर पे इंपॉर्टेंट है वो टेम्पल फायर है, सेकंड नंबर पे कैलिफोर्निया गोल्ड है और थर्ड नंबर पे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है ट्विलाइट डिलाइट। ठीक है, इसके थ्रू हमारे यहाँ बहुत ही अच्छे अच्छे कल्टीवार्स को डेवलप किया गया है, तो इसको आप याद से इनका कलर फोलिएज देख के नोट डाउन कर लीजिएगा। अब हम बात करेंगे कुछ नेचुरल म्यूटेंट वैरायटी की, तो उसमें है हमारी Mary Palmer also known as a surprise and snow cap, और इसका जो पेरेंट है वो है bougainvillea स्पेक्टिबिलिस एंड bougainvillea पेरुवियाना के क्रॉस से इस वैरायटी को डेवलप्ड किया गया है। ठीक है, उसके बाद सेकंड हमारी मल्टी ब्रैक्ट वैरायटी, इसमें महारा है हमारा और चेरी ब्लूम है। फिर उसके बाद वेरीगेटेड फोलिएज वैरायटी में हमारा थीमा है, इंपॉर्टेंट वैरायटी है क्योंकि इसका एक क्वेश्चन 2016 में आ चुका है ASRB-NET के अंदर की variegated leaf variety of bougainvillea के नाम से, तो इसमें आएगी थीमा हमारी वैरायटी। और मैं आपको एक बात और बता दूं कि APJ Abdul Kalam is also variegated foliage leaf variety. ठीक है, ये दोनों वैरायटी जो है हमारी फोलिएज वेरीगेटेड लीफ की वैरायटीज है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करने वाले हैं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वैरायटी एंगस की। एंगस इसलिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये टेट्रापोलाइट bougainvillea की वैरायटी है जो कि बहुत ही ज्यादा लेटेस्ट है। इसको 2019 में डेवलप किया गया है। इसको Fujian Sheng Hong Zhong landscape engineering company limited China द्वारा डेवलप किया गया है और एक ये पॉटेड प्लांट है जिसका फ्लावर कलर पिंक कलर का है और इसको बीके बनर्जी पूर्व प्रमुख floriculture division CSIR NBRI द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय journal of floriculture science and landscaping bud sport and bougainvillea में इसको रिपोर्ट किया गया है। फ्रेंड्स, इसको कहीं नोट डाउन करके रख लीजिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है। इससे क्या पता इससे आपसे आने वाले क्वेश्चन पेपर में इससे क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इसको हमेशा याद रख लीजिए, कहीं नोट करके इंपॉर्टेंट में मार्क करके रख लीजिएगा क्योंकि ये टेट्रापोलाइड वैरायटी है। फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करेंगे प्रोपागेशन के बारे में। तो bougainvillea का प्रोपागेशन जो है वो सीड और कटिंग दोनों से किया जाता है, बट जो कमर्शियल स्टेज पे प्रोपागेशन किया जाता है वो कटिंग के थ्रू किया जाता है। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन पेपर में कोई भी प्रोपागेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा तो वो आपका कमर्शियल स्टेज से पूछेगा, और यहाँ पे bougainvillea का जो कमर्शियल स्टेज है वो कटिंग से किया जाता है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें प्रूनिंग की तो the best time of pruning bougainvillea is in late winter or early spring after it flowering or at the start of the rainy season. If you wait until late summer or early fall, your plant may produce fewer flowers during the following winter.
फ्रेंड्स, जो प्रूनिंग का bougainvillea का बेस्ट टाइम होता है वो लेट विंटर होता है, अर्ली स्प्रिंग होता है या starting of the rainy season होता है। इस टाइम पे bougainvillea की प्रूनिंग कर देनी चाहिए। अगर आप इसके लिए वेट करते हैं तो हमारा क्या होता है, सर्दियों के दौरान फ्लावरिंग में कमी आ जाती है। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे bougainvillea ब्रीडर्स की। तो इसमें पहले नंबर हमारे टी एन खूसो आते हैं, सेकंड नंबर पे हमारे एस एन जादू आते हैं, थर्ड नंबर पे हमारे डी ओरी आते हैं और फोर्थ नंबर पे हमारे विष्णु स्वरूप आते हैं। इन लोगों ने bougainvillea के ब्रीडिंग के लिए बहुत ही ज्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है। अब फ्रेंड्स, बारी आती है MCQ, multiple choice question की। तो हमने अभी तक जाना कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट होता है। अब हम लोग जानेंगे कि कौन-कौन से ऐसे multiple choice questions हैं जो परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट नंबर पे हमारा क्वेश्चन आता है पहला कि international registration authority for bougainvillea situated at, मतलब कि international registration authority for bougainvillea कहाँ पे स्थित है। तो इसका आंसर आप सबको पता होना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा कॉमन क्वेश्चन है। bougainvillea ऐसा अगर कुछ भी पूछेगा तो पहला क्वेश्चन यही होगा, अगर सिंगल क्वेश्चन पूछ रहा है तब भी यही क्वेश्चन एक अकेला पूछेगा। तो इसका आंसर है New Delhi. International registration authority for bougainvillea New Delhi में स्थापित है। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोपगेशन से रिलेटेड। तो bougainvillea का प्रोपगेशन कैसे किया जाता है? तो bougainvillea का जो प्रोपगेशन होता है इसमें हमें ऑप्शन मिलता है air layering, seed, cutting, rhizomes. देखिए तो इसमें सीड और कटिंग और एयर लेयरिंग तीनों है, तो मतलब किया तो तीनों जाता है, बट जो क्वेश्चन जो हमसे पूछ रहा है तो ये हमसे कॉमर्शियल स्टेज पे पूछ रहा है, हमको व्यापारिक रूप से बताना है। तो इसमें व्यापारिक रूप से कॉमर्शियल स्टेज पे जो हमारा bougainvillea का प्रोपगेशन किया जाता है वो किया जाता है कटिंग के थ्रू। इसको हमेशा याद रखिए, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें सबसे ज्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। Next question is in bougainvillea thorns are modification of. Bougainvillea के जो कांटे होते हैं वो किसका मॉडिफिकेशन होता है? तो इसमें जो आंसर है bougainvillea के जो कांटे होते हैं वो स्टेम का होता है, जिनकी जो स्टेम होती है ये कांटे के रूप में बदल जाती है। Bottom heat is a important process in the propagation of which flowering plant. Bottom heat जो प्रैक्टिस होती है वो कौन से प्लांट के प्रोपगेशन के लिए इंपॉर्टेंट होती है? तो उसका आंसर है bougainvillea. Next question is cross of Wajid Ali Shah variety developed by NBRI. Wajid Ali Shah जो वैरायटी NBRI ने डेवलप की है उसका क्रॉस क्या है? तो यहाँ पे आपको आंसर मिलेगा doctor BP Pal into mister Chico. यहाँ पे आपको क्वेश्चन मिलेगा कि फर्स्ट 10 centre of bougainvillea situated at, पहला 10 सेंटर bougainvillea का कहाँ पे सिचुएटेड है? मैं आपको बता दूं यहाँ पे दो 10 सेंटर हैं हमारे इंडिया में bougainvillea का। एक हमारा IARI में है और दूसरा हमारा इकरा में है। तो जो हमारा पहला डच सेंटर की बात हो रही है तो हमारा पहला डच सेंटर जो है वो इकरा में है, international centre for registration authority for bougainvillea में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा टेट्रापोलाइड वैरायटी ऑफ bougainvillea इस, ये मैंने आपको पिछले बता ही चुका है तो आप लोगों को अच्छे से पता है। इसकी जो टेट्रापोलाइड वैरायटी ऑफ bougainvillea की है वो है Angus. Next question is Wajid Ali Shah variety developed by which method. Wajid Ali Shah जो वैरायटी है वो किसके थ्रू डेवलप की गई है? तो इसको मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ, लिस्ट दे दिया हूँ, आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। जो वाजिद अली शाह वैरायटी है वो हमारी हाइब्रिडाइजेशन से डेवलप की गई है। Next question is bougainvillea festival organised by. Bougainvillea festival किसके थ्रू ऑर्गेनाइज किया जाता है? तो मैंने आपको पीछे जैसा कि बता दिया है कि bougainvillea फेस्टिवल जो होता है ऑर्गेनाइज करती है BSI. Next question is first variety of bougainvillea patented by. पहली bougainvillea की वैरायटी किसने पेटेंट की थी? तो पहली वैरायटी जो bougainvillea की पेटेंट की थी वो IIHR ने पेटेंट किया था। Next question is first bougainvillea variety raised in India. पहली bougainvillea की वैरायटी कौन सी थी जो राइज्ड हुई थी इंडिया में? तो वो थी स्कारलेट क्वीन। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हमने जाना कि bougainvillea का इंपॉर्टेंस क्या है और उससे कौन-कौन से रिलेटेड क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगर आपने अभी तक नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय जवान, जय किसान, जय उद्यान, हैप्पी स्टडी।